दोस्तों, पहले ही बता दूं कि mirzapur सीजन थ्री में वो पहले वाली जैसी भोकाल वाली बात नहीं है। जी हाँ दोस्तों, जिस वेब सीरीज का इंतजार हम बड़ी ही बेसब्री से कर रहे थे, फाइनली उसे रिलीज कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने जा रहा हूँ mirzapur सीजन थ्री के बारे में, जिसे फाइनली रिलीज कर दी गई है अमेज़न प्राइम वीडियो पर। इसके टोटल टेन एपिसोड रिलीज किए गए हैं और हर एक एपिसोड लगभग 45 टू 55 मिनट की है, यानी कि ये सीरीज बहुत ही ज्यादा लेंथी है। सीरीज के तीन एपिसोड्स ऐसे आपको नजर आने वाले होंगे जो कि एटलीस्ट आप अपने फैमिली के साथ देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि इन तीन एपिसोड्स में आपको कुछ ऐसे दृश्य नजर आने वाले होंगे जो कि आप अपने परिवार के साथ देखना बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे। तो दोस्तों चलिए जानते हैं थोड़ा बहुत इस सीरीज की स्टोरी के बारे में। दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि mirzapur की सीजन टू में क्या हुआ था। गुड्डू जिसने मुन्ना का पूरी तरह से गेम बजा दिया था और दूसरी तरफ कालीन भाई का हाफ गेम बजाया था, यानी कि कालीन भाई थोड़े बहुत जिंदा थे, लेकिन वही कालीन भाई इस बार सीजन थ्री में पूरी तरह से जिंदा हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों दुख की बात यह है कि इस बार कालीन भाई का भोकाल आप सीजन थ्री में एंजॉय नहीं करने वाले होंगे, क्योंकि ज्यादातर समय कालीन भाई सिर्फ बिस्तर पर ही पड़े रहने वाले होंगे। सीरीज के लास्ट एपिसोड में आप कालीन भाई के थोड़े बहुत जलवे को एंजॉय करने वाले होंगे, अदरवाइज आपको कंप्लीट सीरीज में कालीन भाई आराम से सोते हुए नजर आने वाले होंगे। और दूसरे गुड्डू जो कि अपने आप को बाहुबली साबित करने में लगा हुआ है, वो अपने आप को mirzapur का किंग बनाना चाहता है, लेकिन दूसरी तरफ बहुत सारे ऐसे बाहुबली हैं जो कि गुड्डू को किसी भी तरह से बाहुबली नहीं अपनाना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि गुड्डू बाहुबली बनने के लायक नहीं है और गुड्डू को यह बात साबित करनी पड़ेगी कि वो असल में बाहुबली बनने के लायक है, यानी कि किंग ऑफ mirzapur बनने के वो लायक है। और इसी बात को गुड्डू पूरे सीरीज में प्रूव करने की कोशिश कर रहा होता है। दूसरे ही तरफ हम देखते हैं कि गुड्डू के पिताजी जो कि इस बार जेल में हैं। सीजन थ्री में आप सिर्फ यही देखने वाले हैं कि सीजन टू में बहुत सारे कारनामे किए गए थे और उन्हीं कारनामों को जिन्होंने अंजाम दिया था और उन्हीं से सीजन थ्री में रिवेंज लेने की कोशिश की जा रही होती है। श्वेता त्रिपाठी जिसकी वजह से बड़े की जान गई थी, उसका छोटा भाई जो कि श्वेता त्रिपाठी को किसी भी तरह से मार देना चाहता है, और ये रिवेंज स्टोरी भी इस सीरीज में दिखाई गई है। लेकिन दोस्तों जैसा कि मैंने कहा, कहीं ना कहीं आपको इस सीरीज में भोकाल की कमी जरूर नजर आने वाली होगी, यानी कि इस सीरीज में असली भोकाल तो मुन्ना भाई थे और मुन्ना भाई के ना होने की वजह से इस सीरीज में आपको भोकाल बहुत ही कम नजर आने वाली होगी। सीरीज तो आप यूं ही एंजॉय करने वाले होंगे, लेकिन इस सीरीज को देखते वक्त आपको कहीं ना कहीं कुछ तो कमी जरूर नजर आने वाली होगी, क्योंकि mirzapur की सीजन वन और सीजन टू जितनी ज्यादा धांसू थी उतनी धांसू हो सकता है कि आपको सीजन थ्री ना भी लगे। सीजन थ्री में भी आप अच्छा खासा एक्शन देखने वाले होते हैं, अच्छा खासा वायलेंस भी देखने वाले होते हैं, इवन अच्छा खासा स्लैशर भी देखने वाले होते हैं। mirzapur सीजन थ्री में एक आप ऐसी सीन देखने वाले होते हैं जो कि एटलीस्ट कमजोर दिल वालों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं बनी है। एक ऐसी छोटी सी सीन जहां पर इंसान को बकरियों की तरह काटा जा रहा होता है और वही सीन इस सीरीज में आपका दिल दहला के रख देने वाली होती है।
सीरीज में आप हर चीज एंजॉय करने वाले होंगे, लेकिन फिर भी आपको इस सीरीज में कुछ ना कुछ कमी जरूर नजर आने वाली होगी। तो दोस्तों इस बार सीजन थ्री में आप कालीन भाई के जलवे को थोड़ा बहुत जरूर मिस करने वाले होंगे, मुन्ना भाई को तो आप पूरी तरह से मिस करने वाले होंगे, और जो भी बचे कुचे कैरेक्टर हैं वो अपने आप को सिर्फ बाहुबली साबित करने के पीछे दौड़ रहे होंगे, और यही चीज इस सीरीज में दिखाई गई है। दोस्तों सीरीज अगर आप ज्यादा एक्सेप्टेशन लेकर देखते हैं तो दोस्तों आपकी पूरी तरह से चू लगने वाली है, क्योंकि दोस्तों हमने ये सोचा था कि mirzapur के सीजन थ्री में हम कालीन भाई और गुड्डू के अच्छे खासे एक्शन को एंजॉय करने वाले होंगे, एक अच्छा खासा दाव पेच होने वाला होगा, एक अच्छी खासी राजनीति षड्यंत्र रची जाएगी, ये सारी की सारी चीजें हमारे कल्पना में थी। लेकिन दोस्तों जैसे ही mirzapur 3 रिलीज हुई, सच बताओ तो दोस्तों यहीं पर हमारी चूक कट जाती है, क्योंकि mirzapur 3 में सभी अपने आप को सिर्फ बाहुबली साबित करने में ही जुटे हुए रहते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस सीरीज की रेटिंग के बारे में। तो दोस्तों अगर मैं इस सीरीज को रेटिंग दूं तो मैं इसे रेटिंग दूंगा फाइव में थ्री पॉइंट नाइन स्टार। दोस्तों ये सीरीज मुझे काफी हद तक इंटरेस्टिंग तो लगी, लेकिन इस सीरीज में मुझे कहीं ना कहीं भोकाल की थोड़ी बहुत कमी तो जरूर नजर आए। तो दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं कि सीरीज को हम देखें या ना देखें, तो दोस्तों सीरीज आप जरूर देखिए, स्पेशली वो तो जरूर देखिए जो कि mirzapur के डाई हार्ट फैन है, क्योंकि ये सीरीज एटलीस्ट आपको किसी भी जगह पर निराश नहीं करने वाली होगी। लेकिन थोड़ी बहुत इस सीरीज में भोकाल की कमी आपको जरूर नजर आने वाली होगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज का ये रिव्यू आपको पसंद आया होगा। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।